हेलो मेरे प्यारे दर्शकों, आज 7Stars Bhojan Recipe में मैं अनीता भावनानी लाई हूँ vanilla caramel plum cake full of mix nuts mix seeds. ये देखिए, मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितना फुल ऑफ नट्स है, इसका कितना अच्छा टेक्सचर है और ये देखिए कितना यम्मी केक है, फुल ऑफ नट्स। आइए देखते हैं कैसे मैंने ये बनाया है। ये सब Ingredients लगते हैं, ये देखिए। और ये पूरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में विथ मेजर लिखा है, आप सेम टू सेम बनाना। ये apricot है, dates है, anjeer है, orange juice है, सब टाइप के dry fruits है। पहले मैं orange juice को मैं कुक करूँगी अच्छे से। Orange juice and mix nuts properly cook करना है। मैंने छोटे-छोटे टुकड़े कर दिए, कट किया है सब anjeer dates को, apricot को, cherries को, ये सब कट करके मैंने इसमें अच्छे से कुक कर रही हूँ ताकि ये पूरा अच्छे से शाइन करेगा और ये डबल साइज़ हो जाएगा, टेक्सचर भी बहुत लुक अच्छा आएगा। तो ये जब तक ऑरेंज पूरा सूख न जाए, एब्जॉर्ब न हो जाए, तब तक उसको मीडियम फ्लेम में कुक करना है और घुमाते रहना है। इस तरह से देखिए डबल भी हो गया और इसका शाइन भी बढ़ गया है। अभी ये मैं एक प्लेट में ट्रांसफ़र करती हूँ room temperature आने तक, इसको कूलिंग में रखती हूँ। अब मैं caramel sugar बनाने जा रही हूँ। तो पहले मैं हाफ कप जितना ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा है मेजर छोड़ दिया है ऐसे, जब तक वो मेल्ट हो जाए। और इसको मेल्ट होने का थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। अभी हो गया है तो घुमाते रहो, अच्छे से मेल्ट होने लगा है तो काफ़ी अच्छे से घुमाना है। और जो केक में जो पानी डालना है, जो पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका मेजर लिखा है, ये पूरा पानी में ये caramel sugar में डालती हूँ। फ्लेम ऑफ कर दिया है और ये गट्ठे बट्ठे पूरा मिक्स कर रही हूँ। अभी मैंने वापस फ्लेम चालू किया है, फर्स्ट बॉईल आए तब तक, अभी ऑफ फ्लेम कर दिया है, बस हो गया है। एक या दो बॉईल आने कर अभी room temperature होने दें। अभी ये ठंडा हो गया है caramel water जो अभी बनाया था, इसमें मैं अब सब लिक्विड जैसे ऑयल डाल दिया मैंने और अभी इसको ये vanilla essence डाल रही हूँ और अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। ये देखिए अच्छे से एकदम प्रॉपर मिक्स करना है। अब मैं इसमें sugar powder डाल रही हूँ और अभी मैं ये milk powder डाल रही हूँ और अच्छे से मैं अभी इसमें मैदा डाल रही हूँ, all purpose flour. और इसमें तो कुछ मैं mix nuts डालूँगी, ये ये सूट पाउडर, elaichi powder, cinnamon powder और jaifer powder है, mix nuts है। हाँ, थोड़े डालने हैं, थोड़े मुझे बाद में लगेंगे इसी में ही। और ये mixdry fruits डाले हैं, थोड़े बाद में लगेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करना है, वेरी वेल मिक्स करना है। और ये थोड़ा वन और two drop lemon colour edible डालना है। और इस देखिए मैं मिक्स कर रही हूँ। अब ये vinegar डाल रही हूँ। पूरा मेजर डिस्क्रिप्शन में अच्छे से पढ़ना और अच्छे से बनाना। और ये अभी baking powder and baking soda last में डाल रही हूँ मैं। और इस तरह से घुमाते रहो, घुमाते रहो अच्छे से जब तक वो प्रॉपर टेक्सचर ना आए। तो मैंने हल्के सा हाफ सेकंड वन सेकंड तक ये एक दो व्हिपिंग कर दिया है ताकि baking powder baking soda अच्छे से हो जाए। अभी मैंने इसमें nonstick पेपर जो होता है वो डाला या बटर पेपर जो भी डालना है, टैपिंग करना है। और अभी उसके थोड़ा इस तरह से टूथपिक से या किसी से भी हिला दो। और ये dry fruits जो हमने orange juice में किया है वो, और अभी ये थोड़ा nuts, mix nuts इस तरह से डेकोरेशन करना है। और भी थोड़ा बाकी रखा है, लास्ट में काम आएगा मुझे और भी। तो अभी मैं बेकिंग ओवन में बेक करने जा रही हूँ 180 डिग्री में 55 मिनट्स 180 डिग्री में रखना है। सबके ओवन अपना अपना तरीके से होता है प्रोसेस, वो आपको थोड़ा अपने ओवन का देखना है कैसे होता है। और ये देखिए आफ्टर 55 मिनट्स में चेक किया, हो गया है केक। अभी ये केक देखो इतना अच्छा सा गोल्डन लुक आ गया है। इसको मैं अनमोल्ड करती हूँ अच्छे से, उसको करके नाइफ से साइड कट करके। ये देखिए अभी मैं केक का लुक दिखाती हूँ। वाह, ये देखिए कितना अच्छा केक बन गया है। ये देखो mix nuts, mix dry fruits. और अभी ये थोड़ा 1 टेबलस्पून caramel sauce है मेरे पास, वो हल्का brush मार रही हूँ। आपके पास नहीं है तो जैम भी यूज़ कर सकते हो, जेल भी यूज़ कर सकते हो। और इसमें और भी ऊपर ऊपर स्प्रेड कर रही हूँ mix dry fruits, mix nuts. अगर नहीं करना है, ये ऑप्शनल है, आपको नहीं करना है तो चलेगा, पर मैं कर रही हूँ। और इस तरह से पूरा मैं पूरा जैसे रियल क्रिसमस प्लम केक होता है ना, वैसे मैं बनाने जा रही हूँ। बहुत रिच लुक आ रहा है।
पूरा घर मेरा महक रहा है। ये इलायची, सिनेमन, इसकी खुशबू, ये देखो ऐसे टैपिंग कर रही हूँ ताकि प्रेस हो जाए। ये अभी नहीं निकलेगा, इसको वन मिनट रेस्ट दे दिया। अभी मैं इस पर थोड़ा कूलिंग करती हूँ क्योंकि अभी केक गरम है तो थोड़ा कूलिंग में रख दिया है। ये देखो कितना लुक अच्छा है, वाओ, ये कितना अच्छा लुक है, कितना बेकरी स्टाइल प्रोफेशनल लुक आ गया है। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। आप ये ज़रूर सेम टू सेम बनाइए और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरा डिटेल्स डाल दिया है। तो ये देखिए इसका लुक, ये देखिए कितना सुंदर बन गया है। और मैं इसको आपको बताती हूँ कट करके अंदर से कैसे लग रहा है। तो ये देखिए, देखिए इसका टेक्सचर, ये कितना अच्छे से कट हो रहा है। ये देखो कितना इसका अंदर से लुक, देखिए मैं आगे आपको दिखाती हूँ। ये देखिए आपके सामने मैंने सब बनाया, ये कितना अच्छा ब्यूटीफुल है ये। और अभी ये आप भी बनाइए, लाइक शेयर कमेंट कीजिए और ज़रूर बना के, और, और कौन से केक आपको चाहिए तो मैं वो भी सिखाऊंगी आपको यूट्यूब में। तो ये केक आज प्लम केक वेनिला बन गया है, ऐसा चॉकलेट केक भी बनता है। तो आज मैंने vanilla caramel mix nuts सिखाया है, आप ज़रूर बनाइए, लाइक शेयर कमेंट कीजिए, एंजॉय।